प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्ताईस जनवरी को Pariksha Pe Charcha कार्यक्रम के तहत छात्रों के साथ चर्चा की। इस कार्यक्रम का छठा संस्करण delhi के तालकटोरा इंडोर स्टेडियम में आयोजित किया गया। इस दौरान पीएम मोदी ने छात्रों को तनाव मुक्त के मंत्र दिए, साथ ही साथ कई ऐसे सुझाव दिए जिनके जरिए आने वाले सालों में वे अपना भविष्य तय कर सकें। इसके अलावा उन्होंने सोशल मीडिया का ज़रूरत के हिसाब से इस्तेमाल करने की सलाह दी ताकि पूरे दिन मोबाइल की स्क्रीन पर ना निकल जाए। उसी के चलते उत्तर पूर्वी लोकसभा के यमुना विहार स्थित ज्ञान विद्या भवन सीनियर सेकेंडरी स्कूल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम को बड़ी एल ई डी स्क्रीन लगाकर छात्र छात्राओं ने बैठकर सुना। इस कार्यक्रम में उत्तर पूर्वी लोकसभा के सांसद मनोज तिवारी के साथ उत्तर पूर्वी शिक्षा विभाग डिप्टी डायरेक्टर रजिया बेगम, जिला अध्यक्ष मोहन गोयल, नवीन छात्र जिला अध्यक्ष मनोज त्यागी, गोंडा विधायक अजय महावर, करावल नगर विधायक मोहन सिंह बिष्ट, यमुना विहार निगम पार्षद प्रमोद गुप्ता, महामंत्री संजय त्यागी, डॉक्टर यू के चौधरी, पूनम चौहान, मुकेश गोयल, प्रधानाचार्य के साथ गणमान्य लोग उपस्थित रहे। प्रिंस सोलंकी, tej nigahen, delhi.
देखिए, ये सोच कितनी अच्छी है। परीक्षा निश्चित रूप से डराती है, परीक्षा घबराहट लाती है, लेकिन जिस प्रकार से भारत के छात्रों को परीक्षा से न घबराने, परीक्षा से डरने नहीं, बल्कि परीक्षा को उत्सव बनाने की, उमंग के रूप में लेने की जो नुस्खे बताए हैं प्रधानमंत्री जी ने, वो एक बहुत ही यूनिक बात है। और उसके लिए प्रधानमंत्री जी के प्रति क्या लोग सोच रहे हैं, अभी इस स्कूल के ओनर ने बताया। और ये जरूरी है क्योंकि प्रधानमंत्री जी जो कह रहे हैं वो खाली कह नहीं रहे हैं, वो इस देश की वर्तमान सरकार की सोच है कि बच्चों को परीक्षा का दबाव नहीं बल्कि उसको उत्साह और उमंग की तरह उनके अंदर प्रारूपित करना चाहिए। तो हम सभी ने आज Pariksha Pe Charcha सुनी है, आगे परीक्षाएं होने वाली हैं, उसका बहुत सारे लाभ होंगे बच्चों को। और यह कार्यक्रम आयोजन हुआ ज्ञानदीप पब्लिक स्कूल में। इस स्कूल को हमारे अजय महावर, यहाँ के प्रमोद गुप्ता, मोहन गोयल, ये सब लोग, यूके चौधरी मिलकर के इसको आयोजित किए। हम सब इसके लिए बहुत धन्यवाद करते हैं।
ये बहुत अच्छा स्टेप है और एग्ज़ाम में हर बच्चा स्ट्रेस होता है और जब देश के प्रधानमंत्री बच्चों से बात करते हैं तो वो जो एक डर है वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। ये बहुत ही अच्छा स्टेप है। मैं ये कहूँगी गैजेट तो आज एक पार्ट हो गया डिजिटल युग में, बच्चों का एडिक्शन कुछ ज़्यादा ही है। हाँ, उसका समय पर और काबिल तारीफ इस्तेमाल करना ज़रूरी है, सदुपयोग करना ज़रूरी है। एक दिन की पढ़ाई नहीं होनी चाहिए, पढ़ाई लगातार होती है और इसके लिए बच्चों को हमेशा चाहिए कि बिना स्ट्रेस में आए, हर जगह से नॉलेज लेना है, नॉलेज ओरिएंटेड बनना है, ना कि एग्जाम ओरिएंटेड। नॉलेज ओरिएंटेड बनेंगे तो आने वाले हर एग्जाम को बहुत इजीली वो पास कर पाएंगे।
ज्ञानदीप पब्लिक स्कूल में प्रधानमंत्री पे चर्चा कार्यक्रम हुई। दो घंटे देश के करोड़ों छात्र छात्राएं इससे जुड़े और न केवल छात्र छात्राएं जुड़े, उनके अभिभावक, शिक्षक शिक्षिकाएं, उन सबके मन के प्रश्नों का उत्तर प्रधानमंत्री जी ने विस्तार से दिया। और यह सिर्फ जिन्होंने सुना उनके लिए नहीं, जो आगे भी इस रिकॉर्ड को सुनेंगे और आभासी तरीके से जो जो लोग जहाँ जहाँ सुनेंगे उन सब के जीवन में इसको ऊंचा उठाने के लिए, अपने जीवन को ऊंचा उठाने के लिए इससे प्रेरणा मिलेगी। और निश्चित रूप से हमारे आदरणीय सांसद मनोज तिवारी जी की उपस्थिति यहाँ रही, रजिया मैम की रही। और मैं स्कूल के मैनेजमेंट को भी धन्यवाद करना चाहता हूँ। हमारे पांच साथी इस कार्य में लगे, प्रमोद गुप्ता जी, मुकेश गोयल जी, पूनम चौहान जी, गंगाधर जी और डॉक्टर you के चौधरी, इन पांचों का भी धन्यवाद करना चाहता हूँ। और इस बात को मीडिया को भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्रधानमंत्री की दो घंटे की चर्चा आप अपने अपने चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर इसको पूरा का पूरा लोगों को दिखाएं।
सुंदर कार्यक्रम हमारे भारत के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी के द्वारा किया गया है। हर वर्ग को छूना, छात्रों तक के मन की बात को छूना, उनकी समस्याओं तक पहुंचना अपने आप में एक बड़े हृदय की बात है। और विश्व के नेता ऐसे ही नहीं बने हैं, मोदी जी हर विषय को लेकर आज पहुंचे हैं, छात्रों के मन के उभार सामने आए, उनकी समस्याओं का समाधान किया है। बहुत अच्छा लोग यहाँ से ज्ञान लेके जा रहे हैं। मैं बधाई देता हूँ सभी साथियों को जिन्होंने आज हमारे क्षेत्र में ये कार्यक्रम किया है। हम सब ने मिलजुल कर, मेरे सांसद मनोज तिवारी जी, विधायक जी, हम सब ने मिल के यहाँ पर बहुत अच्छा कार्यक्रम किया। काफ़ी संख्या में यहाँ बच्चों ने भी लाभ लिया है और पूरे देश के लोगों ने लाभ लिया। सभी का आभार।